नमस्कार स्वागत है आप सभी का स्वर्मे टाइमस में देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ शृष्टी पांडे खबरों को जानेंगे विस्तार से पर उससे पहले एक नजर आज की हेड्लाइन्स पर फिर बढ़ेगी सरकारी कर्मचारियों की सैलरी एक महिने की सैलरी के बराबर मिलेगा बोनस कॉंगर्स पॉलिटिकल अफेर कमीटी की पहली बैठक संपन कई महत्वपून विश्यों पर हुई चर्चा राम भक्तों के लिए बड़ी खुश खबरी राम लला के दर्शन की बढ़ाई अब धी मुक्यमंत्री बग्हेल ने चरामा प्रवास के दौरान 127 विभिन विकासकारियों का क्या लोकारपन और भूमी पूजन अब खबरें विस्तार से केंद्र सरकार ने केंद्र करमचारियों को बड़ा तौफा दिया है सरकार ने दिवाली पर करमचारियों को बोनस देने का ऐलान आच कर दिया है वित्बंत्राले की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार केंद्र के करमचारियों को 30 दिन की सैलरी के बराबर नॉन प्रोड़क्टिविटी लिंक बोनस दिया जाएगा इसमें केंद्र सरकार के ग्रूप C और ग्रूप B कैटेगरी के करमचारी शामिल है ग्रूप B और ग्रूप C में आने वाले केंद्र सरकार के नॉन गजेटेड इंप्लॉई को भी बोनस दिया जाएगा जो किसी प्रोड़क्टिविटी लिंक बोनस स्कीम में नहीं आदे इतना ही नहीं एड़ॉप B बोनस का फाइदा केंद्रिय और्द सैनिक बलो की करमचारीओ को दिया जाएगा इसके अलावा अस्थाई करमचारीओ को भी इसका लाख मिलेगा सरकार की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार इसका फाइदा बस केंद्र सरकार के उन कर्मचारियों को ही मिलेगा जो 31 मार्च 2021 को सर्विस में रहे हैं उन्होंने वर्ष 2020-2021 के दौरान कम से कम 6 महिने तक लगा थार ड्यूटी दी हो एड आउक बेस पर न्यूटी अस्थाई कर्मचारियों को भी ये बोनस मिलेगा लेकिन इस भी सर्विस में कोई ब्रेक नहीं होना चाहिए कॉंग्रिस पॉलिटिकल अफेर कमीटी की पहली बैठक आज राजीव भवन में आयो जित की गई इस बैठक में प्रदेश प्रभारी पी अल पुन्या मुख्यबंतरी भूपेश बगेल अमरजीद भगजच शिवडेहरिया टीए सिंधेव सहित सदर्श सामिल रहे वहीं बैठक के बाद जानकारी देते हुई प्रदेश प्रभारी पी अल पुन्या ने बताया कि आज की बैठक में महत्वपून विश्यों पर चर्चा हुई जिसमें एक बेहतर समन्वे के साथ में आगे काम किया जाएगा 2023 का चुनाओ किस तरीके से लड़ा जाए या मुख्य रहा साथ ही सीम भुपेश बगेल ने कहा बैठक के उदेशों के बारे में पुन्या जी ने दानकारी दी है बैठक में दो प्रस्ताओं भी पारित हुए आगे चुनाओ की रणनीती किस प्रकार हो कैसे हमें जाना है इन बिंदूओं पर चर्चा हुई आवश्यक दिशा निर्देश प्रभारी के द्वारा हम सब को दिये गए इसका क्रियानवयन हमको करना है आयोध्या में राम मंदर का निर्मान जैसे जो से आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे मंदर प्रशाशन भी भक्तों के सुविधाओं को बढ़ाता जा रहा है इसी को ध्यान में रखकर श्री राम जन्म भूमी शेत्र ट्रस्ट ने राम लला के दर्शन वारती की अवधी के साथ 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 समय में बढ़ाव किया है जिससे लोग अब अपने अराध्य को जादा देर तक निहार सकेंगे या बढ़ोत्री स्थाई तोर पर की गई है साथ बजे तक शद्धालू राम लला का दर्शन कर सकेंगे सुबह साड़े च्षय बजे भगवान राम लला की जागरन आरती होगी जिसमें भक्तों को शामिल होने के लिए ट्रस्ट कैम कार्यालय पर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा सुरक्षा मानक को पूरा करने के बाद तीस भक्तों को जागरन आरती में प्रवेश दिया जाएगा इसके बाद शाम साड़े साथ बजे सायंकाल भोगारती होगी भोगारती में साथ राम भग शामिल हो सकेंगे इसके लिए श्री राम जन्मभूमी तरशेत्र ट्रस्ट कै प्रवेश पत्र लेना होगा बतादे की भक्तों की भीड को ध्यान में रखकर दर्शन के समय में बढ़ोत्री करने का निर्ने लिया गया है मुख्यमंत्री भूपेश पगेल ने आचकांकेर जिले के चरामा प्रवास के दौरान वहां के मिनी स्टीडियम में आयो जित कारे एक्रम में शेत्र के विकास के लिए लगभग 50 करोड उपय की लागत के 127 विभिर्न विकासकारियों का लोकारपन और भूमी पूजन किया उन्होंने इसके अलावा हिद्गराही मुलक योजनाओं में हिद्गराहियों को सामागरी वसायता राशी के चेक का वित्रन भी किय और आम सभा को संबोधित किया इस आफसर पर विधान सबार देख्ष डॉक्टर चरंदास महंत आपकारी मंतरी कवासी लकमा महिला यवं बाल विकास मंत्री और जिले की प्रभारी मंत्री अनिला भेडिया संस्कृती मंत्री अमर्जीत भगध संसिदी तसचीव यवं प्रेस करें